बाढ़ से बेहाल बेहार में अजीबो गरीब घटनाए घट रही हैं मदबनी जिले के लौकही थानक इस्तित कौरियाही गाउं के भगवानपूर चोड़ी में धान के खेत में अचानक आसमान में से एक किलो का पत्थर गिरा इसके गिरने की आवाज लगबग 5 किलोमेटर तक सुनाई दी माना जा रहा है कि यह पत्थर किसी दूसरे ग्रह का तूटा है यह किसी उलका का औशेश भी हो सकता है सीम नितीश कुमार ने इसे पत्ना इस्तित बिहार संग्र हाले में रखने की बाद कही है इस पत्थर को पत्ना लाय गया था और सीम नितीश कुमार ने खुद इस पत्थर का उलोकन किया है ग्रामिनों की माने तो खेत में आस्मान से तेज अवाज के साथ पत्थर गिरा था और राम इकबाल मंडल के खेत में कुछ फीट नीचे धस गया यह दावा है कि पत्थर गिरने वाली जगह पर कुछ पल के लिए सफेद धुआ देखा गया पत्थर धसने वाली जगह ततकाल गर्म पाई गई थी घटना की जानकारी मिलते ही पत्थर को देखने के लिए आसपास के गाउं की लोगों की भीड जुटने लगी अस्थानीय लोगों ने उक्त पत्थर को निकट के एक पीपल विरिक्ष के नीचे रखकर पूजा अर्चना भी शुरू कर दी थी लेकिन कुछ देर में ही अस्थानीय प्रशासन ने पत्थर को अपने कबजे में ले लिया झाल झाल झाल